नमस्कार दोस्तों, स्वागत है मेरे और एक नए वीडियो में। दोस्तों EPFO की तरफ से एक अपडेट किया गया था कि 6 महीना से कम की भी जो सर्विस है, यानी कि आप कोई भी कंपनी में 6 महीना से कम काम किए तो उसका भी पेंशन अमाउंट को निकाल सकते हैं, जिसको लेकर बहुत सारे कमेंट्स आ रहा है दोस्तों कि ये रूल्स कब लागू होगा, ये लागू हो गया क्या, ये कब तक ऐसा जो भी गैजेट जारी किया गया था ये कब तक आने वाला है ऐसा, और हम लोग कब अपना जो भी पेंशन अमाउंट है, हम लोग कब छः महीना की कम की जो भी पेंशन अमाउंट है कब से निकाल सकते हैं। तो इस वीडियो के माध्यम से पूरी जानकारी आपको देने वाला हूँ, इस वीडियो को पूरा जरूर देखिएगा।
18 जून को दोस्तों EPFO की तरफ से गैजेट जारी किया था, जो कि उस गैजेट में बताया गया था कि यदि आपका जो टोटल सर्विस है छः महीना से कम किए हैं तो उसमें आप अपना पेंशन अमाउंट को विड्रॉवल कर सकते हैं आपका कम रहने के दौरान भी, जो कि पहले दोस्तों ऐसा नहीं हो रहा था। लेकिन अभी मैं फ़िलहाल बता दूं, यहाँ पे मैं आपको विथ प्रूफ के साथ में दिखाऊंगा। एक हमारा सब्सक्राइबर ने यहाँ पे हमारा व्हाट्सएप पे कमेंट किया है और वहाँ पे वो अपना स्क्रीनशॉट भी शेयर किया था कि उसका जो पाँच महीना है और उसने जो पेंशन के लिए अप्लाई किया था, जो कि उसका सेटल भी हो गया और उसका अमाउंट भी उसको क्रेडिट हो चुका है। उसका जो भी स्क्रीनशॉट जो भी प्रॉपर भेजा है मैं आपको वो सारा शेयर करूँगा। जैसे कि आप जैसे हेलो सर बोला, उसके बाद माई टेंसी क्लाइम सेटल्ड, उसके बाद आप फाइव मंथ का जो इसका है वो सेटल हुआ है। मैंने जैसे ही सुना है तो मैं तो शॉक्ड हो गया। मैं पूछा रियली, देन उसके बाद मैं इससे स्क्रीनशॉट पूछा हूँ कि हमारे पास में जो भी आपके पास में स्क्रीनशॉट है वो शेयर कीजिए हमारे पास में। इस मेंबर्स ने फटाक से यहाँ पे शेयर भी कर दिया, जो कि इसका देखते हैं फ्रॉम टेंसी यहाँ पे सेटल्ड हुआ है। जी हाँ दोस्तों, बिल्कुल सेटल हुआ। फटाक से मैं इसका you number password भी पूछा हूँ, देन इसके यहाँ पे पासबुक पूरा इंक्वायरी किया हूँ। तो यहाँ पे देखते हैं टोटल फाइव मंथ हुआ है, लेकिन यहाँ पे एक मंथ यहाँ पे ये 2024 में भी जमा हुआ है। लेकिन यहाँ पे इसका जो टोटल सर्विस होता है वहाँ पे जब आपको चेक करेंगे इसका सर्विस हिस्ट्री, तो यहाँ पे इसका देख सकते हैं टोटल फाइव मंथ ही यहाँ पे बताया जा रहा है। जी हाँ दोस्तों, टोटल कितना फाइव मंथ है, जो कि यहाँ पे इसका आ, कितना यहाँ पे देखते हैं फाइव मंथ तीस दिन, यानी कि एक दिन क्या पे मिसमैच हो गया, जो कि यहाँ पे एनसीपी डेज में तीन दिन चला गया, जिसके कारण इसका छः महीना पूरा नहीं हुआ है। तो यहाँ पे आप आई होप आप अच्छी तरह से समझ गए होंगे कि इसका टोटल सर्विस यहाँ पे पाँच महीना है, छः महीना इसका पूरा नहीं हुआ, जो कि इसने पहले यहाँ पे अप्लाई किया था, इसका रिजेक्ट हो गया था लेस देन सिक्स मंथ करके। तो आप सभी का भी यहाँ पे रिजेक्ट हुआ है लेस देन सिक्स मंथ करके। तो आप दोस्तों आपको परेशान नहीं होना है। अब यहाँ पे जो भी है क्लाइम सेटल किया जा रहा है पाँच महीना का भी। तो एक तरह से दोस्तों सभी पीएफ मेंबर के लिए, करोड़ों पीएफ मेंबर की बहुत बड़ी खुशखबरी की बात है, यहाँ पे माला माल होने वाली है। जी हाँ दोस्तों, क्योंकि दोस्तों बहुत सारे पीएफ मेंबर का ये जो पेंशन अमाउंट है एक महीना दो महीना काम करके छोड़ दिया था, जो कि बहुत सारे पीएफ मेंबर का फंसा हुआ है पेंशन अमाउंट, जो कि अब ये अमाउंट आप निकाल सकते हैं। जो कि मैं दोस्तों इस वीडियो के माध्यम से आपको लाइव प्रूफ में आपको दिखाया हूं और यहाँ पे जो भी पूरा डिटेल्स में बताया भी हूँ कि हमारा पाँच महीना हुआ, एक दिन तीन दिन कम था और यहाँ पे नहीं आ रहा था, लेकिन अब यहाँ पे ये विड्रॉवल भी हो चुका है। तो आपसे मैं रिक्वेस्ट करूँगा जल्दी से जल्दी जाइए और आप भी अप्लाई कीजिए। हालांकि EPFO की तरफ से अभी तक यहाँ पे कोई भी नोटिफिकेशन नहीं आया वो गैजेट के बाद से कि ये जो आप छः महीना के कम की पैसा भी निकाल सकते हैं। देन उसके बाद कोई भी नहीं आया था, देन यहाँ पे ये अप्लाई करके रखा था, इसका सेटल्ड हो गया अचानक। तो आप भी जल्दी से जाइए, आप भी अप्लाई कीजिए। यदि आपको अप्लाई करने के लिए मालूम नहीं है पेंशन अमाउंट किस प्रकार से अप्लाई कीजिएगा खुद से, तो मैं अभी जो प्रोसेस बताऊंगा बस उसको आपको ध्यानपूर्वक देखना है। देन यहाँ से आप अपना पेंशन अमाउंट को विड्रॉवल कर सकते हैं। तो उसके लिए आपको सिंपली क्या करना है दोस्तों, कोई भी गूगल क्रोम में जाना और वहाँ पे आपको सर्च करना है U N login. U N login आप जैसे सर्च कीजिएगा तो EPFO website open हो जाएगा। यहाँ पे अपना यूएन नंबर पासवर्ड डाल के साइन इन का ऊपर में आप जैसे क्लिक कीजिएगा तो ओटीपी का पूछा जाएगा। ओटीपी यहाँ पे एंटर करके सबमिट का ऊपर में क्लिक कर देना है। सबमिट का ऊपर में आप यहाँ पे जैसे क्लिक कीजिएगा तो आपका जो पीएफ अकाउंट है कुछ इस प्रकार से ओपन हो जाएगा। तो शॉर्टकट में मैं बता रहा हूँ दोस्तों कि ये बहुत ही सिंपल सी प्रोसेस है, फॉलो करते जाना है। उसके बाद यहाँ पे आपको व्यू के ऊपर में जाके सर्विस के ऊपर में जाके यहाँ पे आपको चेक कर लेना है कि आपका डेट ऑफ एग्जिट अपडेट है या नहीं। तो यहाँ पे देख सकते हमारा अपडेटेड है यहाँ पे डेट ऑफ एग्जिट, जो कि टोटल सर्विस हमारा यहाँ पे पाँच महीना है, यानी कि छः महीना से कम की है। तो एक बार आपको अच्छी तरह से यहाँ पे चेक कर लेना कि आपका यहाँ पे डेट ऑफ एग्जिट अपडेट है या नहीं है, ठीक है। देन उसके बाद यहाँ पे ऑनलाइन सर्विस के ऊपर में क्लिक करके क्लेम फॉर्म का ऊपर में आप जैसे क्लिक कीजिएगा फर्स्ट वाला ऑप्शन में, तो यहाँ पे आपका बैंक अकाउंट नंबर पूछा जाएगा। तो जो भी आपके पीएफ अकाउंट के साथ में लिंक है वो वाला यहाँ पे एंटर करके उसके बाद वेरीफाई के ऊपर में क्लिक कर देना है। वेरीफाई के ऊपर में आप यहाँ पे जैसे ही क्लिक कीजिएगा तो कुछ इस प्रकार से एक वार्निंग का यहाँ पे मैसेज आएगा। उसके बाद इसको यहाँ पे यस कर देना है। यस करने के बाद यहाँ पे भी आपको दिखाई देगा डेट ऑफ एग्जिट का रीज़न और उसके बाद डेट भी दिखाएगा कि कब आप रीज़न दिए थे। उसके बाद प्रोसीड फॉर ऑनलाइन क्लिक के ऊपर में आप जैसे क्लिक कीजिएगा तो थोड़ा सा आपको वेरीफाई लेगा, तो आपको यहाँ पे वेट कर लेना है क्योंकि यहाँ पे थोड़ा सा टाइमिंग लेता है। बहुत ही सिंपल सी प्रोसेस है दोस्तों पेंशन अमाउंट को विड्रॉवल करने का। आपको यहाँ पे वीडियो को पूरा वॉच करना है। तो यहाँ पे देख सकते हैं I want to apply for, then यहाँ पे आपको क्लेम फॉर्म का ऑप्शन मिल जाएगा। तो सिंपली यहाँ पे इसका ऊपर आप जैसे क्लिक किया जाएगा तो यहाँ पे बहुत सारा फॉर्म आपको दिखाई पड़ेगा। तो यहाँ पे मैं आपको बता दूं, यदि आपको यहाँ पे जो पीएफ का पैसा होता है उसको नहीं विड्रॉवल किए तो उसके लिए फॉर्म 19 होता है। तो सबसे पहले फॉर्म 19 अप्लाई अप्लाई करना है। यदि आप अप्लाई नहीं किए तो चलिए मैंने अप्लाई कर दिया था। अब यहाँ पे फॉर्म टेन सी करना है क्योंकि ये रिजेक्ट हो गया था। तो ओनली यहाँ पे पेंशन विड्रॉवल फॉर्म टेन सी के ऊपर आप जैसे क्लिक कीजिएगा तो उसका जो फॉर्म है कुछ इस प्रकार से आपको इंटरफेस दिखा जाएगा। यहाँ पे सबसे पहले एम्प्लॉयर एड्रेस, तो एम्प्लॉयर एड्रेस में आपका खुद का एड्रेस को फिलअप करना है या फिर आपका जो भी आधार कार्ड के पीछे में उसका एड्रेस को फिलअप करना है, जो भी रहता है वो यहाँ पे आपको जो भी स्टेट है वो आपको एंटर कर देना है, डिस्ट्रिक्ट जो है आपको वो यहाँ पे एंटर कर देना।
देन उसके बाद एरिया पिन कोड, उसके बाद यहाँ पे आता है अपलोड स्कैन कॉपी या फिर चेकबुक। तो जो भी आपके पीएफ अकाउंट के साथ में आपका बैंक अकाउंट लिंक है उसका चेकबुक या फिर पासबुक यहाँ पे अपलोड करना है। उसके लिए आपको 100 टू 500 के बी का बीच में रहना चाहिए उसका जो साइज होता है दोस्तों। जी हाँ, तो यहाँ पे उसको अपलोड करने के लिए सिंपली आपको क्या करना है, यहाँ पे चूज फाइल के ऊपर में आप जैसे क्लिक कीजिएगा तो यहाँ पे देख सकते हमारा जेपीजी फाइल में यहाँ पे ऑलरेडी है, तो मैं इसको ओपन करके यहाँ पे अपलोड कर दिया हूँ। व्यू का ऊपर में आप जैसे क्लिक कीजिएगा तो यहाँ से चेक कर सकते हैं कि आपका पासबुक यहाँ पे अपलोड हुआ है या नहीं हुआ है। अपलोड होने के बाद यहाँ पे इस बॉक्स ऊपर में चेकआउट करके नीचे में आपको यहाँ पे गेट आधार ओटीपी का ऊपर में आपको क्लिक करना है। गेट आधार ओटीपी का ऊपर में आप जैसे क्लिक कीजिएगा तो आपको ओटीपी सेंड कर दिया जाएगा।
यदि आपको ओटीपी रिसीव नहीं होता है तो यहाँ पे आपको रिसेंड ओटीपी के ऊपर में आपको क्लिक करके दोबारा ओटीपी आपको मंगा लेना है। देन उसके बाद यहाँ पे इंटर करके valid OTP and submit claim form का ऊपर में आपको क्लिक कर देना है। तो चलिए मेरा ओटीपी यहाँ पे आ गया। अब यहाँ पे valid OTP and submit claim के ऊपर में जैसे क्लिक कीजिएगा तो online claim request is submitting a portal यहाँ पे आपको बताया जाएगा। तो थोड़ा सा आपको वेट करना है। देन फाइनली यहाँ पे देखते हैं हमारा जो फ्रॉम टेंसी है जो कि यहाँ पे पेंशन विड्रॉवल के लिए होता है, ये सक्सेसफुली हमारा सबमिट हो चुका है, कोई यहाँ पे दिक्कत नहीं आया। अब यहाँ पे ऑनलाइन सर्विस में जाना, उसके बाद ट्राई क्लाइम स्टेटस के ऊपर आप जैसे क्लिक कीजिएगा तो इसका जो करंट स्टेटस है आपको यहाँ से पता चल जाएगा। तो यहाँ पे फिलहाल देख सकते हैं हमारा जो फ्रॉम टेंसी है यहाँ पे अभी ऑनलाइन क्लाइम सबमिटेड पोर्टल यानी कि इस पोर्टल पे सबमिट सक्सेसफुली हो चुका है, जो कि इससे पहले भी दोस्तों हमने यहाँ पे फ्रॉम टेंसी अप्लाई किया था, जो कि ये रिजेक्ट कर दिया गया था EPFO की तरफ से लेस देन सिक्स मंथ यानी कि छः महीना से कम की बोलकर, जो कि फ्रॉम नाइनटीन यहाँ पे सेटल्ड हो गया है। अब यहाँ पे मैं दोबारा अप्लाई किया हूँ और ये हमारा जो सेटल भी हो चुका है, जो कि उस मेंबर्स ने आपको वहाँ पे स्क्रीनशॉट भी शेयर किया था, जो कि मैं आगे मैं आपको प्रूफ बताया हूँ। तो दोस्तों किस इस प्रकार से आप भी अपना पेंशन अमाउंट को आप निकाल सकते हैं, छः महीना से कम की सर्विस रहेगा फिर भी, जो कि मैं आपको पूरा लाइव प्रूफ में आपको यहाँ पे विथ प्रूफ के साथ में दिखाया हूँ। तो जल्दी से जाइए आप भी अप्लाई कीजिए, जो भी मैं आपको प्रोसेस अभी बताया हूँ सेम आपको फॉलो करना और कुछ इसी प्रकार से आप अपना पेंशन अमाउंट को जो भी फॉर्म है उसको अप्लाई कर सकते हैं। तो आई होप ये जानकारी आपको अच्छी लगी हो। यदि आपको ये जानकारी और ये जो न्यू अपडेट है आपको यदि अच्छी लगी हो तो प्लीज़ हमारे कमेंट सेक्शन में जरूर कमेंट कीजिएगा। देन आपका जो भी क्लेम है सेटल हो रहा है या रिजेक्ट हो रहा है प्लीज़ एक बार कमेंट कर दीजिएगा, ताकि हमको भी पता चलेगा कि हाँ ये सक्सेसफुली सभी पीएफ ऑफिस या फिर सभी जगह में ये जो भी मेंबर्स है काम कर रहे हैं यानी कि अप्लाई कर रहे हैं छः महीने से कम की, तो उसका भी सेटल्ड हो रहा है। तो ये सक्सेसफुली मतलब ये अपडेट अभी पूरी तरह से हो चुका है लागू। देन आप एक बार कमेंट कर दीजिएगा, आपसे यही रिक्वेस्ट रहेगा। और यदि आप चैनल पर पहली बार विजिट किए हैं, न्यू है, तो इस चैनल को आप सब्सक्राइब किए बिना मत जाइएगा।